Hello students, welcome to my nerger, मैं हूँ Krishna, कैसे हैं आप सब लोग, मस बढ़िया तो तेले स्टार्ट करते हैं आज हम लोग, Pharma Cognosy का Chapter No.3 Quality Control of Drug का Lecture No.2 और ये इस Chapter का Last Lecture भी होगा, थोड़ा सा Landy होगा Lecture ये ठीक है ना तो अराम से Copy Pen लेके जरूर बैटें, इसमें बहुत सारी बाते समझने वाली हैं क्योंकि याद तो करनी हैं, समझने वाली बाते भी इसके अंदर काफी सारी हैं तो उसके लिए का करना है Copy Pen लेके बैठो और अराम से रिलाक्स होके बैठ जाओ, ठीक है ना Evolution of Drug, Evolution का मतलब क्या होता है, हिंदी में Evolution का मतलब क्या हो जागा, मुल्यांकन करना मुल्यांकन, मुल्यांकन का मतलब क्या होता है, जांच परताल किसी की जांच परताल करना किस चीज की जांच परताल करने वाले है क्या चीज जाने कोईश्च करने वाले है पहले चप्टर में हमने क्या पढ़ा था अडल्ट्रेशन यानि कि मिलावट जो मिलावट हो गई है तो कितनी मिलावट है कोई drug कितना pure है ठीक है न? उसकी जांच परताल होने वाली है drug pure है की नहीं है? मिलावट है तो कितनी है? क्या मिलावट इतनी है कि चल जाएगी? या मिलावट बहुत जादा है वगरा वगरा सारी बातें इसके अंदर होने वाली है तो evolution का मतलब बाद चल गया ठीक है ना आओ देखते हैं introduction में evolution of a drug ensures the identity of drug यह सुनिशित करता है drug की identity drug क्या है and determines the quality and purity of drug और drug की जो quality है और जो purity है उसको जाचने में, determine करने में help करता है ठीक है the main reason behind the need for evolution आखिरकार जरुवत क्यों पढ़ गे evolution की क्या है main reason behind the need for evolution of crude drug are biochemical variation in the drugs drug के अंदर क्या है biochemical variation है पहली बात अगर इसको हम समझे मालो हापस तीन तरह के drug है D1, D2 और D3 for example, example के तोर के समझे मालो इसका एक पत्ता है एक पत्ता ये है और एक पत्ता ये है तीन तरह के पत्ते हैं तीनों के अंदर same chemical पाया जाता है लेकिन इसके अंदर chemical ज़्यादा मात्रा में है इसमें कम मात्रा में या इसके अंदर जो main chemical है उसके साथ-साथ कुछ और भी impurities पायी जाती है तो अब जो मेरे पास drug है वो ये वाला है कि ये वाला है कौन सा वाला है तो इस तरीके से क्या है बायो chemical variation तीन तरह के अलाइब आलग त्रीमें बहुत ज्ञाद है तो कैसे बता चलेगा हम लोग evolution कर के effect of treatment and storage of drug अब जब हम लोग इनका इस्तमाल करेंगा मालो इसके अंदर कोई ऐसा chemical है जो इसको खाने से वो मर्ज जो बिमारी होती है दूर हो जाती है जाना कि इसको अगर खाते हैं मालो एक miligram रोज ले रहे हैं तो बिमारी दस दिन और ठीक हो जा रही है इसके अंदर chemical ही नहीं है इसको खाने 50 दिन तो बिमारी नहीं ठीक हो रही है तो effect of treatment ये भी देखना पड़ता है कि इसको खाएंगे तो treatment का effect जल दी आ जाएगा storage of drug store करने में सबका क्या होता है अलग-अलग रहता है कि इसके अंदर monster content बहुत जादा होता है तो उसके खराब होने के chance जादा हो जाते है ठीक है and the adulteration and substitution और कई बार क्या होती है मिलावट होता है और कई बार हम एक की जगह पे दूसरा substitute करके drug दे रहते हैं तो यही सब चीजे हैं जिसकी वज़े से हम गो क्या करना है evolution करना है जाद परताल करनी है कि हमारा drug original है या नहीं है जो हम चाहते है वो है या नहीं है कहां जरूत पड़ेगी इसकी जो birdie factories है या market में जो sample है उनकी जाद परताल होती है कि market में कुछी असली आरी की नहीं आरी है या जो factory अपना माल खरिदी गए बाहर से वो चेक करें कि कौन सा कैसा माल है असली है कि नहीं मिलावट वाला है कैसा माल है ठीक है ना तो इस तरीके से ये evolution होता है अब इसके बहुत सारे method होते है एक है organoleptic microscopic, physical, chemical और biological parameter पांच तरीके से हम किसी भी drug की जाट परताल कर सकते हैं उसको जाट सकते हैं तो फटा फट देख लेते हैं इनको organoleptic evolution organoleptic समझ में आ रहागा organ जहां पर हमारे organs तो organ कौन से होते हैं जीब टच करेंगे सूंगने वाला, देखने वाला, छूकर महीन महीन खुरकरा खुरकरा है कैसा है ठीक है ना तो organoleptic evolution means the study of drugs using organs of sense sense organ कौन से होते हैं आख, ना, कान, जीब ये सब हो गए ठीक है ठीक है ठीक है टच करना इट रफर्स तू दा method of analysis like color है ना इसमें कौन कौन से method आ जाएंगे color देख करके order खुझू कैसी है taste देखना है size छोटा बड़ा कैसा है shape देख लेंगे and special features such as touch and texture touch करने पर कैसा है और उसका texture कैसा है ये सब चीजें चेक करने जब चेक करके analyze किया जाता है तो उसका हम लोग क्या बोलते है organoleptic evolution एक line में definition खतम हो जाती है तुमारी बात समझ में आई उसके बात तुमको क्या करना है सिर्फ इसके एक या दो example याद कर लेने है और वो इसमें दे देने है organoleptic analysis represent the simplest form of analysis ये सबसे simple तरीका होता है ठीक है आज आगा मालोब पांचों मैंसे ये उपर 5 हमने पड़े है इन मैंसे सबसे simple कौन सा है organoleptic is the simplest method अब example देख लेते हैं कैसे कर देंगा हम लोग देखो talca gum which is used as a substitute for acacia gum है ना talca gum का हम लोग इस्तेमाल करते हैं acacia gum की जगह पे could be identified इसको identified किया ज़्या सकता है by its color and form इसका रूप और color से हम identify कर सकते हैं यह talca gum है और यह acacia gum है talca gum is usually broken टूटा-टूटा सा होता है and also some tears are brown यह brown color का रहता है tear मतलब होता है यह resin type का रहता है ठीक है ना gum जैसे रहता है टपकता है ना तो brown color होता है and other colorless whereas acacia is white to yellow in color यह brown to colorless रहता है यह white to yellow रहता है हो गया देख करके एक example यह याद कर लोगे पहुत सारे example दिये मैंने ठीक है ना example कोई भी अपने हिसाब से एक या दो याद कर लो जो जब organoleptic evolution को लिखोगे तो उसके लिए देने के लिए कम से कम दो example होने चाहिए बास समझ में आ रही है मैंने बहुत सारे example दिये है सारे example याद करने की ज़रूरत नहीं है अब आगे आते है mangosteen fruit हैना अब यह क्या होता है mangosteen fruit डाले हो गूगल पर दिख जाएगा एक fruit है फिलाद के लिए मान के चलो आरा substitute for bale fruit bale fruit का substitute है ये and can be identified by darker rind and the wedge shaped radiate stigma इसके जिए stigma होते है stigma style बता है remigia pediopiculata differ in its morphological character with synchona दोनों bark का इस्तमाल मिलावट के लिए हो रहा है लेकिन इसका क्या है morphological character काफी अलग होते है blood root used as an adulterant for hydrastasis in dark red is brown in color whereas hydrastasis is yellow in color ठीक है ना blood root का use के ज़्यादा adulterant for hydrastasis hydrastasis ठीक है ना dark red is brown का होता है whereas hydrastasis है ये yellow color का होता है ठीक है ना ये हो गया dark red is brown और ये हो गया yellow color का तो कुछ नाम यहाँ पर तेड़े मिला आना श्टार्ट हो रहे है तो जो easy लगे उसको याद कर लोगे rheum raponicum raponicum are much smaller than those of the Chinese rhubarb and are easily distinguished है ना जो यह होता है ये काफी छोटा होता है Chinese वाले से ये याद कर लोगे ginger वाला सान है ginger and capsicum have pungent taste इसका taste कैसा होता है ginger खाओ कभी काफी अक्रा सा लगता है whereas gentian and cherata have bitter taste अगर इनको हम चखेंगे ठीक है तो इसका taste कड़वा होता है और इसका taste थोड़ा सा अक्राइला अक्राइला ऐसा होता है अजी सा लगता है तो ये सब example है organoleptic के याद करने है दो या तीन जो तुमको soliast से लगे ठीक है ना इसके अलावा तुमारे पास कोई और example है जो तुमारे सर ने कहीं और से लिखवा दिये वो तुमको याद है तो वो add कर देने है ठीक है आगे आते हैं अब आते है microscopical evolution थोड़ा सा यहाँ पर बच्चा confused रहता है अब समझते microscopic मतलब हम चले गए है plant के अंदर microscope में क्या होता है cut करते है microscope में देखते है न microscope में देख करके हर एक का कुछ ना कुछ खास structure रहेगा खास cells और tissues का arrangement होता है तो हम cut करके उसको देखेंगे और समझ में आएगा कि अच्छा यह ऐसा है दो अलग अलग powder ले लो microscope में देखो तो एक हो सकता plane नजर आए एक हो सकता खुरकरा नजर आए तो microscope में देखने के बाद जब कोई चीज हमको पता चलती है किसी की जांच परताल की जाती है तो यह microscopical evolution कहलाएगा बात समझ में आ गई आगे आगे आते है microscopic evolution is essential in the initial identification of her सुरुवाती जो identification होती है महापे इसको ज़रूरी होती है as well as in identifying small fragments of crude और powdered herb है ना जिसमें बहुत छोड़े-छोड़े तुकड़े इस्तमाल होते है या powder drug होती है तब हमको microscopy करना पड़ जाता है and in the detection of adultrants, example insects, animal feces mold fungi है ना powder का drug है उससे परतला क्या कहते हैं किसी एनिमाज कोकेश और गयरा की पटी पड़ी हुई है इसके अंदर कोई insect का तुकड़ा टांग तूटके पड़ी हुई है मरा हुए की कोई mold है, fungi है वो सब mix हो रखा, एकी color का समझ में नहीं आ रहा तब क्या करेंगे हम लोग microscopic, छोटा sample लेंगे डालेंगे microscope में और देखेंगे अगर उसमें दिख जाता है तो एक idea लग जाता है ना जैसे कि हम चावल पूरे cooker में चावल एक चावल को उठाके देखते हैं पग गया, इसका मतलब पूरे चावल पग गया होंगे तो हम चोटा sample लेते हैं, एक miligram उसमें चेक करेंगे, उसमें कितना पाया जा रहा है उसके सावल आडिया लगा लेंगे कि पूरे sample में कितना होगा ठीक है, as well as identifying the plant by characteristics tissue features और जोसको tissues होते हैं उसको भी हम लोग उसमें अनलाइज कर लेते हैं कि ये tissue, इस type का tissue इस plant में पाया जाता है अगर इस type के tissue नहीं मिल रहे हैं इसका मतलब ये किसी और plant के tissues हैं जो कि मिलावट को indicate करेंगे बास समझ में आ रही है, तो microscopic का हम लोग totally किसका इस्तमाल कर रहे हैं माइक्रोस्कोप को इस्तमाल कर रहे हैं हर एक चीज को चेक करने के लिए तो इसमें simple definition में क्या लिख सकते हो कि जो adult rent होते हैं जैसे कि insect हो गया, animal feces, feces मतलब party हो गया mold हो गया, fungi हो गया, अगर को इसका मिलावट है ठीक है, या यह मिलावट हो सकती है इसला है identifying the plant by characteristic tissue feature plant की एक खास tissue का arrangement रहता है वो दिख जाता मैक्रोस्कोप में ओके, every plant possesses a characteristic tissue structure हर एक plant का एक खास tissue का structure होता है बनावट का internal देखेंगे तो अलग type बनावट होती है which can be demonstrated through the study of tissue arrangement है ना, जिसका हम लोग tissue का arrangement से study करके पहचान सकते हैं कि इस type का tissue arrangement इस type के plants में पाई जाती है clear है ठीक है ना तो हम लोग यह सब कैसे अच्छा tissue को कैसे देख पाएंगे, microscope से देख पाएंगे इसी वजए से microscopic evolution कहा गया है इसे बास समझ मारी है तो हम लोग क्या कर रहे है जो क्या कर रहे है माइक्रोस्कोपी help से evaluate कर रहे है आगे आते हैं अब यहां पर एक example दे रखा है जब लोग माइक्रोस्कोपी evolution करते हैं तो क्या होता हमारे पास एक slide होती है याद होगा है ना यहां पर हम सेंपल डाल देंगे सेंपल के उपर हम लोग एक lid लगा देते हैं इसके उपर कई बर कलर वगरा डाल देते हैं ठीक है ना था यह डाला हमने hydrochloric acid या fluoroglucinol ठीक है ना यहां पर कॉमा लगा जाते हैं लिगनीन इस्टेंट रेड और पिंक विद ड्रॉप फ्लॉरो ग्लीसिनॉल का डाला और कलर क्या आ गया पिंक आ गया या रेड आ गया तो हमको समझ मा आएगा कि इसके अंदर कौन सा chemical है लेगनीन है और अगर हम डाल रहे है और कलर आता है पिंक हम लोग क्या डाल रहे है रूथेनियम डैट डाल रहे है और कलर क्या रहा है पिंक तो हम समझ जाएंगे उसके अंदर क्या मौजूद है मूसिलेज मौजूद है ठीक है यही अगर हम n by 50 iodine solution यहां पढ़ भी च पाता है कि सेंपल के अंदर स्टार्च होना चाहिए लिगनीन नहीं होना चाहिए लेकिन हमने जब टेस्ट किया तो इसके पिंक और रहा था इसका मतलब में मौजूद है यानि की मिलावट मौजूद है बास समझ में आ रही है तो एक तरीका यह हो गया अब बात करते हैं the characteristic feature of cell wall cell wall का भी characteristic feature होता है उसके cell lose से बना होता है किस टाइप का है पतला मोटा और कितना percentage उसके अंदर cell lose पाये जा रहा है sell content starch grain कैसा है जो के Isaiah in गियंग ज्यों कैसे है काल्सियूम ओक्सले जो उसके अंदर पाया जाता है उसके crystal ट्रیکोम्स जो खहुत था न हुआ, स्टाइ वेयर जिबी सेक्ट्रीश रहימा करा। हम से या जандर हम्ट्र इससक्तुर कने कि अचिक क्रिश्टल ट्राइकॉम्स फाइबर वैसल यह जो चीजे हैं यह हर एक टाइप के प्लांट्स के लिए अलग-अलग होती है है जरुर नहीं सब पाये जा किसी मुश्ट है जाते होँ ठीक किसी करने स्टाइब बहुट जादा होंगे किसी करने क्लसियम ऑक्सलेट मिल रहा है इसका मतलब उसके मिलावट हो रखी है बात समझ मारी है तो यह सारे ऐसे फीचर से जो माइक्रोस्कोप की हल्प से हम लोग डिटेक्ट कर सकते हैं अब देखो यहाँ पर कुछ मेडुलरी यह इसका अनाटॉमिकल टर्म है प्लांट के अंदर पाए जाता है ठीक है तो यह मौझूद होगा और यह मौझूद होगा अगर यह चीज़े नहीं मिलती है उस सेंपल के अंदर माइक्रोस्कोपिक एवलिशन करने पर तो इसका मतला उसके अंदर सुरिणाम कॉस्या नहीं है या कुछ और सेंपल मौझूद है तो उसके अंदर यह सब चीज़े नहीं पाए जाएंगी आगे आते हैं वेवी मेडूलरी रेस अगें हैना प्लांट को जब हम कट करेंगे इस तरीके से पढ़ा होगा तो यह बीक है ऐसकारा बार्ग वेवी मेडूलरी रेस फाउंट इन कैसकारा बाक जो कैसकारा का बार्ग होता है उसके अंदर वेवी लेज लेज पाइब जाती है जनरली जो medullary rays होती है वोитесь स्ट्रेट होती है ठीक है ओके लिग्निफाइट zach bones and plasma decim4 next wormika next wormika होगा तो उसके अंदर क्या मिलेंगे लिग्निफाइट song and plasma decim4 मिलेंगे उस तरीकें से यह क्या है इनके microscopic characteristics है हर किसी के ज़ोच कर लिए है अग्याट हो तो बहुत सारे देदी है मैंने यहापर तुम लोग कोई दो-चार याद कर लोगे और सिर्फ बता दोगे कि इनके इंदर यह पाया जाएगा तो यह है नहीं पाया जाएगा तो यह नहीं है मतलब मिलावट है स्टोन तून सेल सार अयहाफसं इन दा फ्रेंगूला बार्क वेरेज यह ब्रेंगूला बारख दो बार चाल देढ़ी ह को अब पैचानो कौन है अगर इस Alors पायजा जाएगे यह इसका अनेटॉमिकल स्टांप्च्चर होताँ तो वो उपायूला बार पाय जा रहे हैं तो क् होता है एपसेंट होगा और रूट के अंदर क्या रहेगा अब यह राइजों ठीक है ना याने की अध्रक होती हो भी जमीन के अंदर पाई जाती है अब अध्रक हमको बहुत अच्छे से पता है क्या है इस टाम का सेना एंड प्रजेंस और एपसेंस ऑफ क्रिस्टल्स ऑफ अलॉइन इंडिकेट डिफरेंट वराइटिस ऑफ एलॉइस ग्रेंडूलर ट्राइकॉम्स ऑफ मिंट एट्सेटरा तो यहां बहुत सारे दे दिया है एक्जामपल यह दा पाउडर ऑफ क्लोव इस टाक होता है इस तो मिलावर का परदेशचल दाएगा कि केबल क्लोव है या उसके साथ स्टेम भी है इस्टेम काई पाउडर है उसमें आब हम एक्जामपल है माईक्रफिया माईक्रेंथ और राव वॉल्फिया डैंसी फ्लोरो आंड राव वॉल्फिया पीरो कैंसिस आर फांद टू सर्फ as an adulterant for raw warfare serpentine यह पढ़ चुके हम लोग कोगनोसी में आगे आ जाएगा ठीक है अभी नहीं पढ़े हैं तो थोड़ा confusion हो जाता है कि हम लोग पढ़ लिया कि नहीं पढ़ लिया ना सारे सब्सक्राइब कोई बात नहीं तो raw warfare serpentine एक काफी अच्छा ड्रग है ठीक है ना इसमें हम लोग यह वाला ड्रग है यह वाला ड्रग की मिलावट कर देते हैं ठीक है एडल्टेंट के इसमाल करते हैं the roots of these species can be differentiated from our serpentine इनकी इसकी इसकी जो roots है ना वो अलग होती है आर सर्पेंटाइन से by the presence of scleranchyma in the above species which is absent in our serpentine याने की ऊपर की तीन स्पीसिस में scleranchyma plant का tissue होता है ठीक है वो पाये जाता है और our serpentine में यह क्या होता है scleranchyma absent होता है तो यह microscopic evolution है बासभी में आगी ठीक है अब और आगे आते हैं हम लोग एक तरीका तो यह हो गया और दूसरा तरीका क्या है दूसरा तरीका यह है the techniques like microscopic linear measurement microscopy health से हम लोग क्या करेंगे linear measurement अब यह linear मतलब क्या होता है किसी की पाउडर की यह आव देखते हैं determination of leaf constant leaf constant क्या होते हैं कि एक लिफ के अंदर किस्टने इस्टवड़ा पाये जाएंगे है ना वो दो fix होंगे हर एक में लगबग लगबग approximate same ही रहता है ठीक है इस्टा सो leaf constant leaf की कुछ कुछ ऐसी values होती है जो हर एक प्लांट के लिए fix रहती है and quantitative microscopy quantity कितनी quantity मिलेगी हमें ठीक है और also used in this evolution कैसे आव देखते हैं अब देखते हैं अब लीनियर starch grain बनाता है मतलब कि glucose को इखटा करके starch में बदलता है और छोट छोटे दाने की रूप में इस्टोर होता है जिसको हम लोग क्या मोलते हैं starch grain कहते हैं अब उस starch grain का size length and width of fiber fiber कंदर मौझूद है और trichomes का etc ठीक ना इसके नदर क्या क्या है साइज का measurement चल रहा है starch grain को न आप लेंगे fiber को न आप लेंगे trichomes होना आप लेंगे microscopic तरीके से आगे आते हैं अब देखो आइपे कोहना का जो starch grain होता है उसमें अलग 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 होता है तो हमें उससे idea लगता है कि अच्छा इस size का starch grain है इस sample में तो ये वाली variety है इस size का starch grain है तो ये वाली variety है क्लियर है the diameter of starch grain in cassia bark distinguishes from cinnamon and detect senna stark in powder of senna leaf ठीक है न तो जो starch grain का जो size है वो help करता है cassia bark को cinnamon bark से अलग करने में और detect करने में senna stark और powder senna leaf जो leaf और stark का जो powder होता है senna का उसको उन दोनों में जो starch का size है अलग अलग पाया जाता है क्लियर है the size of the stomata in leaves of bursoma अब जो stomata का size ना अप लिया गया है stomata पता है ना जहांसे gases का exchange होता है है ना stomata in leaves of borosma betulina distinguish it from other species of borosma याने कि यह वाली जो species है ठीक है यह जो कि यह वाली variety है या नहीं है the diameter of phyloem phyloem पता है ना क्या होता है जो food को carry करता है प्लांट के अंदर उसके जो fiber से बना होता है the diameter of flowing fiber aids the detection of cassia aids मतलब help करता है the detection of cassia in cinnamon cinnamon जो cassia in cinnamon ठीक है एंड the width of vessel help to detection of clove stark in powder clove ठीक है ना याने कि जो flowing fiber की अगर हम लोग diameter को नाप लें तो detect करने में cassia in cinnamon cinnamon के अंदर cassia है की नहीं है हम लोग phyloem fiber के diameter को नापके पता लगा सकते हैं and the width of the vessel vessel क्या होते हैं जो carry करते हैं पतले पतले pipe type के नुवा रहते हैं ठीक है ना जो क्या कहरी करते हैं विट of the vessel help to detect clove stark clove के stark को in powder clove जो powder clove होगा है ना उसमें stark है या नहीं है इस टाक का powder mix-up है या नहीं है वो हम vessels की help से पता लगा लेंगे तो यह सब microscopic है तो यह क्या था linear measurement याने कि यहां पर हम लोग क्या कर रहे हैं लंबाई चोड़ाई ना परें linear measurement का simple सा फंडा क्या रहेगा यहां पर हम लोग क्या ना परें length लंबाई and चोड़ाई length and width गोलाई width हो गए अपने बास क्या गोलाई हो गए चोड़ाई हो गए तो यह आगे अपना linear measurement microscope की help से length और width को ना पलिया आ गया आते हैं अब determination of leaf constant अब यह leaf constant क्या चीज़ है आओ समझें it include istomatal number पढ़ेंगे अभी क्या होता है istomatal index, वीन आइलेट, वीन टर्मिनिशन नंबर और पहली जैड रूशो यानि कि leaf constant के अंदर यह सारी चीज़ाने एक पत्ते के अंदर istomator का number fix रहेगा एक खास प्रजाती के plant में जाना कि neem का पत्ता लेलो अगर तो दुनिया में कहीं भी नीम का पत्ता होगा उसमें istomator number fix होगा उसका istomator index कहीं से भी ठालो सेम मिलेगा उसके वीन आइलेट सेम मिलेंगे वीन टर्मिशन नंबर सेम मिलेंगे ठीक है और पहले जैड डिशो भी सेम मिलेगा है ना अब अगर तुम लोगों पता हो नीम जैसे एक और plant होता है हम बकैना बोलते हैं हिंदी हम बोलते हैं इंगलीज में क्या बोलते हुँ पता नहीं है तो उसके पत्ये को नीम के पत्ये को ऐसे एक बार देखो तो सेम लगता है लेकर तुम यह चीज उसकी चेक करोगे तो दोनों में अलग-अलग दिखाई पड़ने वाले हैं तो तो को स्टोमेटर नंबर क्या होता इस दा एवरेज नंबर ऑफ स्टोमेटर पर स्क्वार मिलीमी में कितने स्टोमेटर है है ना नंबर ऑफ स्टोमेटर काउंट कर लेंगे नंबर ऑफ स्टोमेटर को काउंट कर लेंगे यहां पर और वो एक एवरेज नंबर होता है यहां से कट मारा है कितना मारा वन मिलीमीटर का यहां से कट मारा यहां से कट मारा मालों यहां पर निकल क्या है निकल क्या हDr. 59 यह निकल क्या है बावन तो हम करें इनका एक एवरेज ले लेंगे की लगबग इतने स्टॉमेटर पर स्क्री मिल हिब दीडा अंने है किलिकर नमबर बड़ा असा नम мнर पम明, ज cáल नम वोट हूगा, आगे आते हैं, तो यह इस्टाइटर नंबबर को देखके हम पता लगा सकते हैं, नेच्ट आता है हमरे पास स्टॉमेटर इंडेक्स, क्या है यह स्टॉमेटर इंडेक्स देखो क्या रहे, it is a percentage which the numbers of stomata form to the total number of epidermal cells ये एक और चीज आगे कहीं लागे ही उसे से मिलता हुलता है अज़र नमबर अश्टामेटा फॉर्म याना की लीफ है ठीक है कि ये इस्टामेटा मालू है इसके अंदर तो नमबर अश्टामेटा फॉर्म टूटल नमबर अफ एपिडर्मल सेल्स मालू और यहां पर क्या है एपिडर्मल सेल्स है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दास ग्यारा इस तरह से हर सेल में तो इस्टामेटा होता नहीं है हर सेल में तो इस्टामेटा नहीं होगा गैपिंग में रहता थोड़ा सा तो टोट ओपर कितने हैं टोटल सेered मड़ सेल नीचे और नीचे आ जाते ऐसेल थोड़ा बनेगा फिलाल एक बात पॉढ नूर और फॉर्ड फॉर्म होतो तो रोलहें याद रखना जो तो अच्छी बात है तो कोई दिक्कत नहीं है क्या हो जाएगा s upon e plus s into 100 where s is the number of stomata per unit area एक unit area में कितने stomata है number of epidermal cell in the same unit area यानि कि मालों हम लों यहां से कट मार लें तो इस कट में कितने stomata है और कितने epidermal cell है अनका ratio कर लेंगे नीचे इसको plus भी करते हैं इस वाले को ठीक है ना अब क्या कह रहा है आप टीमर में 1927 में एंड रॉसन इन 1943 में वर अमांग्स दा फॉस्ट यह लोग पहले ऐसे थे जिन्हों ने investigate किया था लीव ड्रग फॉर इस त्रत्रमेटल नंबर in options रहां आ इस्टेमेटल इंडेक्स इन लोगों ने का मज़का साइबम इंडेक्स, इस थे इस तरीके सा में को आडे लग जाएगा, जो लोड़ों का mix-up कर देंगे丁 या इंडियन्ए से ना है बास समझ में आ रही है tähän कि Back wean islet number, wean islet, wean तो पता है ना पत्तो में, नहीं, पता देखो, बता दूमें, ये सब weans हैं, देखाई जा, पत्ले पत्ले, ये main क्या है, this is the midrib, बीचा बीच में जो होती है, ठीक है ना, फिर ये का है, wean है, wean हैं, ये wean है, और यह जो महीन महीन यहां से निकलती हैं इनको हम लोग कहते हैं क्या वीनलेट वीनलेट बोल देते हैं वह बहुत महीन वाले जो हो जाते हैं मेन, मिड्रीप यह वीन और पतले पतले जो महीन महीन यहां से कट मारके निकल रहे हैं इनको हम लोग क्या बोलते हैं, वीनलेट बोलते हैं, तो इनका भी खेल बड़ा अच्छा है, आप देखें समझें, क्या कहा रहा है, वीनलेट नमर क्या, अब वेरी स्मॉल पैच आप फोटो सिंथेटिक टिसू, पत्तो में फोटो सिंथेजिस होती है, और जो पार्ट फोट पार्ट फोटो सिंथेजिस कर रहा है, तो इसको हम लोग क्या बोल देंगे, एक फोटो सिंथेजिस का पार्ट बोल देंगे, पैच बोल दिया, ठीक है, इनना लीफ स्राउंड़ेट बाए, स्मॉल वीन्स, स्राउंड़ेट बाए, जैसे मालो ये, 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 तो ये स् पूरी तरफ से के से वीन से स्रावंड हो रख यह तो थो थो मोटा-मोटा अंदर और महीन है वो बाइक्रोस्कोप से दिखाए देगा आगे दिखाऊंगा मैं तुम लोगों को समझाऊंगा ठीक है दो यहां पर समझ लेते हैं हम लोग तो यह देखो वीन आइलेट यह सबसे महीन . यहां पर मैं देखो बताऊं तुम लोगों को तो यह देखो यह अंदर और महीन है यह फिर माइक्रोस्कोप यह स्कॉप से यह रहता है वीन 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 पूरा पकोवर कर बीच में यहां पर क्या हो रही है फोटो सिंथेटिक टिसूस हैं तो इस वाले पार्ट को क्या कहा गया वीन आइलेट कहा गया और अंत में कुछ वीन ऐसी होती है जो ऐसे जाकर के लोग खतम हो गई मतलब यह किसी को भी कवर नहीं कर रहे हैं इनका termination आ गया, अंत आ गया यहां पर जाके is혜ाय से pipe कहीई खतम हो जाता ना तो यहां पर खतम हो गया तो इस यह तहि今 टर्मीने लेशन कहते हैं इसे हम लोग क्या कहते हैं विन टर्मीनेशन विन टर्मीनेशन और विन आइलेट यह हर एक पत्ते की खासियत है इसको भी आवलोग देख लेए ठीक है ना बास वंज में आई यह हर एक पत्ते की क्या है खासियत है तो क्या कह रहा है इस डिफाइड एस दा नंबर ओफ वीन आईलेट पर स्क्वेर मीटर याने की यह काउंटिंग कर लेंगे एक दो तीन चार एक स्क्वेर मीटर में कितने वीन आईलेट है ठीक है कितने हमारे पास क्या है यह हर एक प्लांट के पत्ते की खासियत होती है और उसकी उसमें ही जो नंबर होगा उसके लिए फिक्स होगा और किसे पह नहीं पाया जाएगा वह नंबर किसी खासियत के लिए क्या रहता है यह constant होता है of the plant and is used as a characteristic for the identification of the allied species और उससे मिलती उलती जो उसके भाई बंदू है उनके उनको differentiate करने में लगते एक जैसे हैं लेकिन हम लोग यह काउंट कर लेंगे तो उनके भाई बंदू जो स्पीसिस हैं मतला जो मिलती उलते स्पीसिस हैं उनमें वोक नंबर नहीं मिलेगा अलग नंबर मिलेगा अब क्या करें 11 in 1929 डिटर्माइन वीन इलेट नंबर फॉर सेवरल डाइकॉट लीफ लेविन ने फाइंडाट किया था वन एक्जामपल इस वीन इलेट नंबर ऑफ अलेक्जेंडेरियन सेना इसके जो वीन इले ओर एक नंबर सोथ मैं आ गया होगा ठीक है नौ 2021 टिर्मिनेशन वीन इलेट टर्मिनेशन गैंडाइन तो कितने मिलेमिटर ने पर सब्सकर Winter में all the leaf surface मिट्वें बिट्वीन दा मिड्रिफ एन डा मार्जिन दो के मिट्वार मार्जिन कितने आ रहे हैं पर स्का अिलिमीटर में हम लोग चैक कर लेंगे अब विन टर्मिलेशन इस द राल्टीमेटच прी टर्मिलेशन ओस वीठलेटबंगेश यह विन लेयु और किलीर रहynn ख औरแล अक् herramient को सब्सक्राइब कि यह नेक्स कर्यों हम तक प्रॉला पार्ट से बीच में आप जो ऊपर अला पार्ट होता है जिसक्तर धूप पड़ती है वह Arin simon क्या रहेगा चलोज क्लोस लगे रहते हैं इनकोल कहते हैं पैलीजेट यह पूरा होता है मीजोफिल उपर हुठा से सिट को कहा है जा या है ना हो पास होती है ठीक तो इस ट्रक्टर समझ में आया, पैलीजेट किसको कहा जागा है, पैलीजेट एक सेल के नाम है, जो काफी close-close लगे रहते हैं, उपर की तरफ, यह सबसे उपर के सेल, epidermis, उसके उपर cuticle होती है, थोड़ा बहुत अगर इस ट्रक्टर याद होगा anatomica, तो बात समझ में आ र people, it is defined as the average number of palliated cell beneath each epidermal cell, एक सेल के नीचे तो यहां पर count करें अगर, यह अला सेल है, तो एक, दो, और यह सेल कुछ ऐसा होगा, अंदर तक, इसकी नीचे और होगा, तीन, चार, एक epidermis, सेल के नीचे, average कितने सेल पाए जाते हैं, किसी में 4 मिलेंगे, किसी में 10 मिलेंगे, किसी में 5 मिलेंगे, हर एक, प्लांट के पत्ते में यह अलग होगा, यानि कि सभी के सभी नीम के पत्तों में एक जैसा होगा, सभी पीपल के पत्तों में एक जैसा होगा, ठीक है ना, इस टाइब से, it is defined as the average number of palliated cell beneath, मतलब नीचे, each epidermal cell, हर एक epidermal cell के नीचे, एक सेल के लगभग कितने palliated cell पाई जा रहे हैं, unlike venylet, number for the determination of which an unbroken portion, अब कह रहा है, not like, unlike मतलब not like, venylet number for the determination of which an unbroken portion of the leaf is required, है ना, हमको ven को count करना है, तो हमें पत्ता कैसा चाहिए, एकदम सजा होगा पत्ता चाहिए, unbroken पत्ता होना चाहिए, but, palliated ratio can be, palliated ratio can be determined with the powder drug, इसको हम लोग पाउडर ड्रग के साथ भी calculate कर सकते हैं, को लास्ट cell वाला पार्ट होता है, तो पाउडर ड्रग के साथ भी calculate हो जाता है, the technique of palliated ratio determined was introduced by joining and wees, 1925 में in their studies on composite, जो composite family पे यह लोग क्या कर रहे थे, study कर रहे थे, तब इन्होंने पहली बार यह लग टेक्निक को निकाला, clear है बा पहले हैं, है ना, ठीक है मैं पहले ही बता चुका हूँ कि क्या करना है हमको यहाँ पर इसका एक flow chart बना लोगी इस टाइप से, किसके अंदर क्या क्या है, किसके अंदर क्या क्या है, किसके अंदर क्या चीज़े है, clear है, now quantity, यहाँ पर हम क्या चक करेंगे, quantity, quantitative microscopy, lycopodium sport method, क स्पोर को अलग-अलग देखना, इसकी दो-तिन कुछ खासियत हैं, सब इसमें आ जाएंगी, एक तो इसके सारे स्पोर्स, स्पोर मतलब इसको ऐसा समझ लो, कि powder जो होता है ना, powder नुमा, इसके स्पोर पाये जाते हैं, lycopodium के, और सारे के सारे स्पोर्स, दाने जो होते हैं इसके महीन वाले, वो एक तार होते हैं, एक समान होते हैं, ठीक है, तो इसके खासियत क्या है, माल लो मैंने 1 mg को वेट कर लिया, तो इसमें रेश्वा आएगा, लगभग कितने होते हैं इसके अंदर, 94,000, एक मिलिग्राम के अंदर, अगर मैं माइक्रोस्कोप में उसके द लाइक पोडियम होगा, तो उसके अंदर, इसके दुगने स्पोर होने चाहिए, अगर दुगने स्पोर नहीं मिलते हैं, मतलब मिलावट है, कितना असान काम है, है ना, तो यही तरीका यहां पर फॉलो होने वाला है, बास समझ में आगी, हम लोगों को एक फिक्स की जाती ही, काफी important है, when chemical and physical method are in applicable, जब chemical and physical method, समझ में नहीं आते हैं, कर नहीं पारे काम को, तो हम लोग इस तरीकों के अपनाते हैं, using this, इसको इस्तिमाल करके, one can determine the proportions of the substance, कोई भी substance का proportion को determine कर सकता है, presented by means of the microscope, using the lycopodium spore method, किसी भी drug को अगर हमें, चेक करना है, कि उसके अं कि कितना है, पार चल जाता है, तो इस method को इस्तिमाल करके, हम लोग कितना proportion of substance के अंदर है, हम लोग चेक कर सकते हैं, अब क्या है, lycopodium के बारे बात कर लें, lycopodium is composed of spores of lycopodium clevetum, lycopodium में हम लोग किसके spore को लेते हैं, lycopodium clevetum के spore को लेते हैं, the spores are exceptionally uniform, मतलब, जैसे करत सब की value कितनी होती है, 25 micrometer की सब एक समान गोल होते हैं, and the shape is tetraheadle, गोल तो नहीं है, tetraheadle, 4 से कुनने से निकले रहेंगे, ठीकर उनका shape कैसा रहता है, tetraheadle, so that one can always know that a definite number of sports present in particular weight of lycopodium, तो अब यहां से हमाँ ले बढ़ा असान है, कि एक particular weight में, जैसकि वन मिलिग्राम में जो number of sports है, लाइक पोडियम के, वो fix होंगे, कितने पाएगा है, 94,000, on an average, 94,000 sports are present per milligram of powder, lycopodium के एक milligram powder में, कितने पाएगा है, 94,000 sports पाएगा है, using this figure, इसको इसको इस्तमाल करते हो, one can calculate the weight of any number of sports, under any condition, under the microscope, है ना, इसको अब डाटा को इस्तमाल कर लेंगे, कोई काएगा बत अब देखो, आगे आते हैं, अब powder drug is evaluated by this technique, कोई भी powder drug है, हम इस technique को लगा करके, उसे क्या कर सकते है, find out कर सकते है, if it contains, अगर उस powder drug में, यह 3 quality होने चाहिए, well defined particle which may be counted, particle कैसे होने चाहिए, एक दम अलग अलग होने चाहिए, यह नहीं कि चिपके चिपकते होए पार्टिकल well defined particle होने चाहिए, जिनको हम count कर सके, for example starch grain, starch grain किसी का अंदर कितरे हम इसकी तरह क्या कर सकते है, count कर सकते है, single layered cells or tissue, the area of which may be traced, single layered cell होने चाहिए, या tissue होने चाहिए, जिनका area हम लोग क्या कर सके, trace कर सके, नाप सके, under suitable magnification, मतलब microscope के अंदर सके, the object of uniform thickness, thickness कैसी होने चाहिए, uniform ह and actual area can be calculate, और फिर कितना area calculate कर रहा है, कितना area घेरेगा, उसका हम लोग क्या कर लेते है, calculate कर सके, तो यह तीन quality अगर किसी powder drug के अंदर है, तो हम उसके उपर lycopodium वाला method लगा करके, use करके, उससे क्या कर सकते है, calculate कर सकते है, अब देखो क्या कर रहा है, adulterated starchy drug, अगर कोई starchy drug है और वो मिलावत हो रखे हो, उसके अंदर, can be determined by counting the number of starch grain per milligram, हम क्या करेंगे, एक milligram में number of starch grain count कर लेंगे, and calculating the amount from known number of starch grain per milligram of the pure starch or starchy material, अब प्योर का count कर लेंगे, मिलावत वाले का count कर लेंगे, देख लेंगे, प्योर है या, नहीं है, very simple, अग आते हैं, अब क्या कह रहा है, दस, if spent ginger, spent ginger का मतलब है, ऐसी ginger जिसके अंदर से हमने क्या कर लिया है, उसका arc खीच लिया, arc मतलब ginger को ऐसे निचोड़ दा, समझो कि ऐसे निचोड़ दिया, तो उसका अदर सारा chemical भार आ गया, अब ginger ginger बचिए केवल, उसके अंदर chemical तो कुछ नहीं है, ऐसी ginger को क्या कहा जा 286,000 starch grain per milligram, हमको पता है कि एक milligram में ginger के अंदर कितने होते हैं, 286,000 starch grain per milligram and the amount used as an adulterant can be calculated by using this figure, और हम लोग कितना amount of adulterant मिलाया गया है, इस figure को देखते हुए calculate कर लेंगे, हर किसी का ये अलग होता है, हर किसी के अंदर तो starch की counting होती है, वो अलग अलग होती है, तो यहाँ पर ह करना करना, समझ लो, लेकिन कैसे करते हैं, the percentage purity of authentic powder ginger is calculated using the following equation, ये equation लगा देंगे हम लोग, percentage purity of drug, कि drug कितना pure है, and w into 94,000 like a pory हम वाला, use करते हो, into 100, s into m into p, p की क्या value होती है, ये वाली value रहेगी, ठीक है न, हर किसी के लिए अलग होगी, जो drug होगा, उसके लिए p की value अलग हो ठीक है, in 25 fields, actually क्यों होता हम, अलग-अलग 25 fields से निकालते हैं, चीज़ों को, है न, जिससे कि हमें क्या रहे, एक idea लग जाए, 25 fields से अलग-अलग उठा करके, हम लोग क्या करेंगे, तब ही हम लोग क्या करेंगे, average लेते हैं, आगे जा करके, weight in mg of lycopodium taken, lycopodium कितना लिया है उसका weight, s is the number of lycopodium sports in the same 25 field, उसी 25 field में जो lycopodium हमने grow करवाई, या जो लिया हमने वहां से, उसी 25 field की होनी चाहिए, m is equal to weight in mg of the sample calculator on the basis of sample dried at 105 degree centigrade, m is the weight of sample, sample का weight जिसका हम सुखा लेते हैं, 105 degree centigrade पर, इस technique पर बहुत ज़्यदा अंदर घुशनी कोशिस मत करना, just एक formula है, उसके तो बता दे रहों, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है ना, P is the 286,000 in the case of ginger starch, grain powder, जब ginger का ले रहे हैं, तो उसकी केस की बात हो रही है, if the material is one for which a constant is not available, अगर कोई material ऐसे है कि constant available नहीं है, it is necessary to be determined one by the preliminary experiment, पहले experiment करके ये constant पता लगाना हमारी पहले जिम्मेंदारी होगी, फिर उसको हम यहां लगा देंगे, percentage purity of drug हमको मिल जाएगी, किलियर है तो इस तरीके से हम लोग तरीका किसमा आयता है, यह माइक्रोस्कोपी वाले की तरीके में आयता है, बात समझ में आ रही है, बात किलियर है, next है हमारे पास, chemical evolution, ठीक है, chemical evolution हम बात समझ में आ रही होगी हम पर सारी बात है किसके होने वाली है, chemically होने वाली है, chemical से related, ठीक है, the chemical evolution includes qualitative quality, chemical test, quantitative chemical test, quantity, याने कि हम quality और quantity दोनों के लिए test करते है, chemical essay करेंगे, chemical essay में क्या होता है, उसकी मतलब chemical essay में यह दोनों ही चीज़ा आ जाए, quality और quantity रूट चेक करना, chemical essay आ जाता है, and instrumental analysis, जब analysis में analysis करने के लिए हमें किसी instrument का सहरा लेने पड़े, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, instrumental analysis, very simple, जैसे chromatography होती है अपनी, उसमें खास instrument का हमें use करना रहता है, तो ऐसी analysis को हम लोग क्या बोलते हैं, instrumental analysis, now, the isolation, purification, isolate करना, purify करना, and identification of active constituent, active मतलब, जो main constituent है, जो की काम करता है, as a medicine, are chemical method of evolution, ठीक है न, the isolation, purification, identification of active constituent, are the chemical method of, मतलब, isolate करना, purify करना, identify करना, of active constituent, are the chemical method of evolution, यह कौन से method सो हो जाते हैं, हमार पास, chemical method सो हो जाते हैं, अब देखो, बात करते हैं, हम लोग, qualitative chemical test, include, जब हमें quality को पता करना है, इसका में कौन कौन आएगा, identification test for various phyto-conditioned like alkaloid, glycoside, tannin, etc, ठीक है न, example क्या है, ठीक है, तो qualitative check करने के लिए, जो test करने पड़ते हैं, उसमें कुछ example दे रखे हैं, यहां पर, copper acetate used in the detection of colophony, present as an adulterant for resins, balsam and waxes, ठीक है न, हम लोग, detect किसको करते हैं, colophony को किसके करेंगे, copper acetate से treat करा करके, hallfans test for cotton seed oil and bowdoins test for sysam oil in olive oil, याने कि cotton seed oil और sysam oil, अगर oily oil मिला हुआ है, तो cotton seed को check करने के लिए, hallfans test करेंगे, और sysam oil को check करने के लिए, bodies test करेंगे, ठीक है, test के नाम है है, direct, तो यह सब chemical ही हो रहा है, chemical की help से करने, तो chemical test होगा, तो quality, ठीक है न, qualitative test के लिए, test आगे सारे, the test with acetic and nitric acid for gurgian balsam in copoiba, when arcs reagent for ergot, ergot के लिए, when arcs reagent होता है, है, vitalis morins reaction for tropene alkalide के लिए, हम लोग इसका इसका इस्तमाल करते है, iodine इस्तमाल करते है, starch के लिए, और morexide test for purine basis, etc., तो इसमें से कोई भी दो-चार अपने याद कर लोगे, और example में लिख दोगे, तो qualitative test, यानकि simple सी बात है, जब हमको chemical की help से हम लोग evolution करेंगे, तो chemical evolution हो गया, यह सारी बाते उसके अंदर आ रहे हैं हमारे पास, आगे आते है, quantitative chemical, अब यहाँ quantity की बात हो रही है, यह सब बात है किसकी थी, quality, हमने quality देख रहे थे, pure है या नहीं है, quantity, quantitative chemical test such as acid value, ठीक है न, saponification, value जो बलसम के लिए होता है, acid value जो के रेजिंस बलसम के लि acid value, volatile oil के लिए, etc, और also useful in evolution of a drug by means of chemical treatment, यह सब्सक्राइब क्या इस्तमाल हो रहा है, chemical इस्तमाल हो रहा है, अब इनकी detail में नहीं जाना हमको सिर्फ पता हो अच्छे की, quantitative test यह है, और chemical test यह है, के लिए रहे है, आगे आते हैं, chemical assess, जिसका रहे है, quality और quantitative और qualitative दोने include होते है, include assay for alkalide, resin, volatile oil, glycoside, vitamins or other constraints, ठीक है नहीं कि कह रहा ही है, इन सब के लिए भी chemical test मौझूद है, assay मौझूद है, for example, the assay of total alkalide in belladonna her, इसके लिए assay मौझूद है, the total alkalide and non-phenolic alkalide in Ipequana, Ipequana के अंदर कितना alkalide है, ठीक है, और non-phenolic alkalide है, उसके लिए हम chemical assay कर सकते हैं, तो कितनी है ना, quality और quantity, किसके अंदर कितनी है, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, chemical, ऐसे बोल दे जायता है इसको, जब दोनों चीज़े एक साथ combined होती है, याने कि complete chemical, जिसे कहते हैं, analysis, that is called, किसी उटाइब भी जो chemical, चाहे है, quality और quantity हो, सब कुछ किसके अंदर include हो जाए ठीक है, पास समझ में आ रही है, now the instrumental analysis, instrumental analysis are used to analyze the chemical group of phyto-constant, हम यहां पर इसका इसका इस्तमाल क्यूँ कर रहे हैं, ताकि chemical group कौन सा है, जो phyto-constant है, जो chemical plant के अंदर पाए गया, उसका chemical group को check करने के लिए, हम लोग क्या करते हैं, instrumental analysis करते हैं, using chromatographic and spectroscopic method, दो method होते हैं, दो chromatographic और spectroscopic, ठीक है, chromatographic methods, include paper chromatography, thin layer chromatography, ठीक है, chromatography तम लोग का साइथ होगा, भी और हम लोग आगे जब आएंगे तो detail में पढ़ेंगे इसके बारे में, gas chromatography, high performance liquid chromatography and high performance thin layer chromatography, spectroscopic method include ultraviolet and visible spectroscopy, infrared जिसके इंदर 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 nuclear magnetic spectroscopy, तो सभी method में detail में हमें नहीं जाना है, यहाँ पर आगे जाकर के तुम्हार पार chromatography method में, paper chromatography होती है, यह हम लोगों को detail में पढ़ना रहेगा, और साइद एक और है, जो हम देख लेंगा आगे जाके lecture में, ठीक है, जब पढ़ेंगे उसे, तो यह और detail में समझ मा जाएगा, तो chromatography और spectroscopy के कौन-कौन से method हैं यहाँ दे रखे हैं, कोई भी एक-एक-दो-दो याद करो, sufficient है, clear है, तो instrumental analysis में, we use instrument, we use instrument, बात समझ मा रही है, अब बात करते है, physical evolution की, ठीक है, मैंने कहा था, लेक्टेशार लेंदी होगा, इसको हल्की भी नीद आ रही हो, या, sleepy लग रहा हो, तुरंच जाए, वीडियो pause करें और मुपे पाइंट डाले, बात समझ मा रही है, clear है, ठीक है, rest ले लो फटावर्ट दो मिनिट का, ओके, पीलिया पानी बानी, दुलिया मू, start करें, चलो, physical evolution, physical मतलब क्या रहेगा, उसकी physical characteristics को देखा जाएगा, है ना, एक physical में ये भी आता है, touch, और उसका texture गएरा, जहां पर थोड़ा सा physical में कह रहेगा, solubility, melting point, boiling point, इस सब चीज़ चेक करेंगे या पर, तो क्या कर रहे हैं, और ये हर किसी drug के लिए unique होता है, किसी भी दो drug का same नहीं होगा, in crude plant evolution, physical methods are often used, often मतलब अक्सा इस्त्माल किया जात concentration, viscosity, refractive index, melting point, ठीक है, water content, degree of fiber elasticity and other physical characteristics of the herb material, तो ये सारी चीज़ें इसकी physical property में आती है, physical evolution में आती है, और बारे बारे समझते हैं, क्या है, अब solubility सब लोग समझते हो, कि वो चीज़ soluble है या नहीं है, या soluble है तो किस solvent में soluble है, जैसे कि drug specific behavior towards solvent are taken into consideration, drug का जो specific behavior towards solvent, solvent के लिए उसका specific behavior है, कोई पानी में dissolve होगा, कोई alcohol में, कोई petrol में, कोई ether में, तो कौन सा drug किस में dissolve होता है, ये उसकी ए खास characteristics होती है, इस इस यूसफुल फॉर थे एक्जामिनेशन अफ मैनी ओइस, ओले रेजिस, एसे एक्जामिनेशन अफ मैनी ड्रक्स, ऐसे लिख दो, थोड़ा वाद अपना दिमाग भी लगा लोगे, ठीक है, आगे आते, एक्जाम्पल्स, the solubility of colophony in light petroleum, ये light petroleum में soluble होता है, the solubility of balsam of peru in solution of chloral hydrate, ये chloral hydrate में soluble होता है, ठीक है, the solubility of castor oil in half its volume of light petroleum and the turbidity produced with the two volume of the solvent, यानि की castor oil, मालो हमने 50 ml लिया, तो ये 25 ml petroleum लेंगे तो उसमें क्या हो जाएगा, dissolve हो जाएगा, soluble हो जाएगा, बट अगर हमने उसका 2 volume ले लेंगे, अनकी 100 ml ले लेंगे, तो ये solution को solvent कैसा बना देगा, turbid बना देगा, मत्मेला टाइप का, the solubility of balsam of peru in equal volume of alcohol, ये जितना volume balsam का लेंगे, उतना ये alcohol ले लेंगे, जो कि 90% है, ठीक है न, तो उसमें का करेगा, वो, solid हो जाएगा, and the production of turbidity with the larger volume, अगर हमने उससे ज्यादा volume ले लिया, तो solution कैसा हो जाएगा, turbid हो जाएगा, castor oil is soluble only in 3 volume of 90% alcohol, तो castor oil है, उससे 3 गुना जादा, जब हम 90% alcohol कर लेते हैं, तो उसके अंदर soluble होगा, उससे कम में soluble नहीं होगा, while the adulterated form is, shows good solubility in alcohol, साधरन alcohol में जो adulterated form होती है, मिलावट वारा रूप होता है, मिलावटी, castor oil होता है, वो normally alcohol में क्या हो जाता है, फटावट soluble हो जाता है, alkaloidal basis are soluble in organic solvents and alkaloidal salts are soluble in polar solvent है ना, organic solvent होतला बेंजीन वगरा जैसे की अपना, और soluble in polar solvent जैसे की पानी, है ना, polar solvent जैसे कौन आगे अपना, water आजाता है, ठीक है, तो इस type से हम लोग क्या देखते हैं, अलग-अलग drug की, अलग-अलग solvent में क्या solubility है, तो यहां से हम लोग चेक कर सकते हैं, कि हमारा जो drug हम ले रहे हैं, वो वो यह अलग drug है या नहीं है, optical rotation, ठीक है, optical rotation क्या होता है, तो इसके बारे में हम लोग पहली बात कर सके हैं, जिलनों को नहीं पता हो, हम बता दूँ, होता क्या है, अगर मैं किसी drug को पानी में घोल दूँ, है ना, solution मना दूँ मैं, drug का solution है, और यहां से मैं एक light पास करा हूँ, यह जो light है वेटा, ठीक है, यह जो light होती है, this is plane polarized light होती है, है ना, जो बच्चे अभी 12 करके आ रहे होंगे, उनको समझ मां आ रहा होगा कि plane polarized light क्या होती है, जो लोग भूल चुके हैं, तब बता दूमे, light के, दो वो होते हैं, electric और magnetic field होती है light के पास, light के पास क्या होती है, electric field और magnetic field, क्या याद आया, याला graph, है ना, एक होती है electric field, और एक होती है magnetic field, इन दो से मिलके बनी होती light, जब हम इसको एक खास crystal, याने की, एक crystal होता है, इसको हम कहते है, nickel prism, क्या कहते है, nickel prism से पास कराते हैं, तो एक field, electric field और magnetic field, कट जाती है, वो तो रुक जाती है, यहां से पार हो पाती है, तो यह वाली light क्या कहलाती है, plane polarized light, एक ही plane में रह गया, अब यह आला part कट गया, तो plane polarized light को जब हम solution से गुजारते हैं, तो इसकी एक खास्यत होती है, कि यह light या तो left rotate कर जाएगी, या right rotate कर जाएगी, जैसे light यहां से पास कराई हमने, ठीक हम इसी direction में देखें, तो light या तो left चली जाएगी, या यहां से right चली जाएगी, ठीक है ना, जैसे हमने यह light पास कराई, तो यहां से light अगर left चली गई, यहीं से देख रहे हम, यहीं से light पास कराई, यहीं से light जा रही है, यहां से light left rotate कर गई है, आगे solution रखा हुआ है, इसमें से जाने के बाद light अगर left rotate कर गई तो live rotatory, light अगर right rotate कर गई तो dextro rotatory clear है, ठीक है न, तो जिन drug के पास ये property होती है, optical rotation, optic मतलब light, light को rotate कर दिया ठीक है न, तो इसको हम लोग कहते हैं, optical rotation, क्या कहते हैं, optical rotation, clear है, आगे आते हैं तो करा, when a substance rotate the plane polarized light, सब substances are set to be optically active, तो ये property हम लोग चेक कर सकते हैं, जिसका अंदर ये होती है, and this property is known as optical rotation, इस property हम लोग कहते हैं, optical rotation, the enantiomers that rotate light to right, enantiomers मतलब एक ही substance के दो रूप होते हैं, एक substance light को left rotate कर आएगा, और वोई substance छोड़ा सा arrangement change होने की वज़े से, right को, right rotate करा देता है, तो ऐसे दो, एक सेम substance को, जैसे कि मान लो, अब क्या है यहाँ पर, CH, CL, BR, और एक लिए लेते हैं हम लोग iodine, है न, तो I, BR, H और CL, अब इसका formula तो यह ही है, अब इसी को मैं ऐसा लिख दूँ, यहाँ पर I हो गया, यहाँ पर H हो गया, यहाँ पर CL हो गया, यहाँ BR हो गया, तो arrangement change होगी, लेकिन formula same है, यहाँ कि same molecular formula, बट different arrangement of atoms 3D में, तो ISO को हम लोग क्या बोलते हैं, क्या बोल देते हैं, क्या बोल देते हैं, inensiomers, है न, isomer न बोल करके, inensiomer बोला गया, क्यों, क्योंकि यह light के उपर असर डाल रहे है, isomer नहीं बोला गया, इसलिए, ठीक है न, तो the enensiomer that rotate light to right, और clockwise, ठीक है न, right को, या clockwise rotate कराएगा, when wing in the direction of light, light की ही direction हम देखो, और यह clockwise ऐसे घुमा दे, यह न, इस तरफ, याने कि clockwise, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, काल, dextrotrotatory D, और प्लस से donate करते हैं, किसे donate करते हैं, प्लस से, या, प्लस enensiomer बोल देते हैं, इसको हम लोग, clear है, and the enensiomer that rotate light to the left, और counter clockwise, याने की, उल्टी direction में, याने की, ऐसे देख रहे हैं, और light को ऐसे चला गए, light, याने की, left side में, इस काल, leo rotatory L, और minus enensiomer, ठीक है न, प्लस और minus enensiomer, यहां से हम लोग create कर सकते हैं, इस तरीके से बनते हैं, few examples of drug, this property, are eucalyptus oil, 0 degree से plus 10 degree, rotate करवाता है, honey, plus 3 से minus 15 degree, और kinopodium oil, minus 30 से minus 60 degree, light rotate हो जाती है, clear है, बात समझ में आई, तो यहाँ पर कुछ बाते, physics कियाने लगी है, now refractive index, अब जो पता होगा refractive index, यहाँ होता है, याद है, नहीं याद है, मालो यह क्या है, water, ठीक है न, this is normal, जोगा बच्चों को फटाक से यादा जाएगा, एक light आती है मेरे पास, और जाना चाहिए था straight light को, बट यह क्या कर कि bend हो गई, है न, तो यह क्या था, angle of incidence, angle of reflection, तो यहाँ पर क्या होता है, mu of, यह मालो मीडियम, 2 है, यह मीडियम 1 है, mu of 2 with respect to 1, that is, sin I upon sin R, याद आई, physics, this is the mu refractive index, यहाँ पर इसका काम नहीं है, बस बता रहा हो मैं, इस तरह से तुम लोग ने पढ़ाई की होगी, तो याद दिला रहा हो मैं, this is the refractive index, यानि कि light की रफ light in medium, medium कुछ भी हो सकता है, oil, पानी, glass, तो जब एक light, air से या vacuum से किसी medium में घुशती है, तो इसकी रफ्तार जो होती है, बदल जाती है, बलकि यह कहों को धीमी पड़ जाती है, ठीक है न, तो इसको हम लोग calculate करके, क्या निकालते है, mu, और हर किसी का mu अलग होता है, very important, तो सब्सक्राइब करते है, computed as the ratio of speed of light in vacuum, air, to the speed of light in material, उस material से जब गुजड़ेगा, इसका जो ratio होता है, यही क्या होता है, refractive index होता है, अगर हम बात करें, तो कैस्टर ओल के लिए, इसकी value 1.4 to 1.5, क्लोब ओल के लिए, 1.5 to 1.535 तक इसकी value आती है, clear है, समझ में आ रहा है, बंद कर दें, इसे आ गया आता है, अब specific gravity की बात कर ले, यह भी एक property जो हम लोग चेक कर सकते हैं, specific gravity क्या होती है, it is also known as relative density, relative का मतलब क्या हो गया, किसी के respect में, हम लोग क्या कर रहे है, the ratio of the mass of solid or liquid to the mass of an equal volume of distilled water, माल लो हमने 1 gram क्या ले लिया, कोई drug ले लिया, ठीक है न, ratio of the mass of solid or liquid to the mass of an equal volume of distilled water, और नीचे हम लोग क्या ले ले ले, उतना ही, mass ले ले किसका, 1 gram mass of distilled water, यही क्या आता है, specific gravity कहला आता है, यह fix होती हर किसी के लिए, हर किसी के लिए, हर किसी drug के, उसके लिए क्या रहेगी, यह fix रहेगी, कुछ example दे रखे हैं यहापर, ठीक है, some example of specific gravity और drugs are cotton seed के लिए 0.88 से 0.93 होता है, coconut oil के लिए 0.925, caster oil के लिए 0.95 से, तक इसकी value रहती है, तो यह भी एक क्या है, हम लोग से specific gravity को चेक करके, क्या पता लगा सकते हैं, कि हमारे पर drug में मिलावट है या नहीं है, देख रहे बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है, समझते चल बाद में इसको summarize करना है, तुम लोगों को, जैसे कि मैंने समझा रखा है अपनी live classes में, कि किस चरीके से flow chart को create करना है, किस तरह से बनाना है, नहीं समझ में आएगा, तो हम लोग इसको live class में देख लेंगे अपनी, ठीक है ना, आगे आते हैं, viscosity, viscosity is the resistance of the fluid to flow, है ना, viscosity क्या ह होता है, उसको चलने में दिक्कत पैदा होना, पानी बहुत असानी से बहता है, ठीक है, घी को फैलाओ या तेल को फैलाओ, थोड़ा धीमा चलता है, और वहीं शहद लेलो तो बहुत धीमा चलता है, याने कि चलीनी पार है, resistance to flow, उसको विरोध हो रहा है, ठीक है ना, तो गाड़ा पन, viscosity को हम सीधा-सीधा क्या बोल सकते हैं, हिंदी में बात करें तो गाड़ा पन, viscosity of liquid is constant at given temperature, temperature fix रहा है, हम जिस temperature पर viscosity को नाप रहे हैं, वो इसी temperature बना पेंगे, क्योंकि temperature के साथ viscosity बदल जाती है, ठीक है, ओके, and is an index of its composition, और यह उसके composition का index होता है, कितना content उसके अंदर है, उसकी वज़े से उसके अंदर क्या आती है, viscosity create होती है, since it is a constant at given temperature, किसी एक temperature पर यह constant होती है, it is used as an evolution parameter, इसी लिए हम इसको evolution parameter के तरह इस्तमाल करते हैं, for example, pyroziline kinematic viscosity, 1100 से 2450 centistrocks तक होती है, याने कि pyroloxon की जो viscosity है, 1100 से 1500 centistrocks के बीच में लगबग रहती है, melting point सबको पता ही है, drug का melt करने का तरीका, अब हमको पता है, जिस drug के अंदर बहुत सारी chemical होंगे, और जिसके अंदर बिल्कुल chemical नहीं होंगे, ठीक है, या bonding कि इस टाइप की है, उसके हिसाफ से mainly bonding का रहता है, उसके हिसाफ से क्या होता है, उसका melting point effect करता है, the melting point of a solid is the temperature at which it changes its state from solid to liquid, solid का वो temperature, जिस temperature पे वो solid से liquid हो जाएगा, उसका हम लोग क्या कहते है, melting point कहते है, plant constant है, very sharp and constant melting point, plant की जो constant होते है, chemical constant होते है, उनका बहुत sharp melting point होता है, sharp करने का मतलब क्या है, जैसी मानलो, sharp melting point से क्या मतलब है, जैसे मानलो हम बढ़ रहे है, है ना, जैसे मानलो 50, 51, जैसी 51 जाएगा, खटाक से मेल्ट कर जाएगा, ऐसा नहीं होगा कि 50 से जा रहे है, 51, 52, मेल्ट हो रहा हो रहा हो रहा हो रहा हो रहा, 55 तक जाकर के मेल्ट हुआ, जैसे plastic मेल्ट होता है, धीरे-धिरे करके, ऐसा मेल्ट नहीं होगा, एकदम quick melt हो जाएगा, किसी एक temperature पर, that is called sharp melting point as far as crude drugs are concerned जहां तक की बात है melting point range has been fixed melting point की range fixed होती है due to mixed chemical उसके अंदर जो chemical है वो तो भी नीम का पत्ते के अंदर जो chemical है वो तो fix रहेंगे ना उसकी वैसे उसका melting point भी क्या हो जाता है fix हो जाता है the following drug could be evaluated using this parameter इन drugs को हम लोग एविलेट कर सकते हैं और एक्जामपल बीज्वेक्स का melting point 62-65 होता है वूद फैट का 34-44 होता है अगार मैल्ट एट 85 degree centigrade तो यह कुछ एक्जामपल देदी है कि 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 मैल्टिक पॉइंट पर किस टमपरिचर भी लोग मैल्ट करेंगे तो मैल्टिंग पॉइंट को भी हम लोग evolution का एक अधाया बना सकते हैं नेश्ट मॉश्चर कंटेंट किसके अंदर कितना मॉश्चर है हम यह भी देख सकते हैं तो मॉश्चर कंटेंट ऑफ ड्रग विल बी रिस्पॉंसिवर फॉर डी कंपोजीशन ऑफ क्रूट ड्रग ड्रग आइजर प्रडूसिंग केमिकल चेंज और मायक्रोबल ग्रोथ जितना ज्यादा मॉश्चर होगा उसके वैसे क्या होगा उसके अंदर मॉश्चर केमिकल कं करने को सकते हैं या माइक्कोब का अटाक असान ही से हो जाता है है ना तो मॉश्चर कंटेंट एक बड़ा ही centigrade इन ओवन टुए कॉंस्टेंट वेट हम लोग मॉश्टर रोग कैसे डिट अर्ट करते हैं कि मानलो एक पत्ता लिया इमेंजिन करो एक पत्ता लिया इसका वेट ले लिया हमने ठीक इसका वेट थोज़े करें माल लेते हैं हमने इसको क्या क्यारख किया दरएदर करके 105 और इसे चाट किया और तब तक हीट करते हैं युदbek है और जमने इसका वेट जिरा तो यह वेट क्या आ गया इसका कॉंस्टेंट वेट तो तब तक हीट करते हैं उसको जब तक हम लोग उसको उसके कॉंस्टेंट वेट पर ना ले आए यहां पर अच्छा लिमिट भी हो सकते कि इतना मौश्टर रहेगा तो चल जाएगा जैसे कि इस तरीके से लोग क्या कर रहे हैं मौश्टर को कर रहे हैं और डिटर्माइन करते हैं यह भी एक फेक्टर आ गया अल्ट्रवाइलेट लाइट देखो इसका भी महिजदा चीज है सर्टन ड्रग्स फ्लोरेस याने कि अल्ट्रवाइलेट लाइट पर चमकते हैं कुछ ड्रग्स लाइट छोड़ो चमक मारते हैं ठीक है वेन दा कट सर्फेस और दा पावडर इस एक्सपोस्ट टू अल्ट् पावडर कर दो और फिर उसमें क्या करो अल्टावर्ड लाइट को उसके अंदर से गुजार हो ठीक है तो चमक मारते हैं एंड इस यूसफुल इन डाइटिफिकेशन ऑफ दोस्ट अब चमकेंगा हमको पता है कि यह ड्रग्स अल्टावर्ड लाइट में चमकते हैं तो हमा बट एग्जामिनिशन इन अल्टावर्ड लाइट गिफ सच्च मांग डिफरेंस नॉम्मली पॉटर रूप में हम लोग चेक नहीं कर सकते पॉटर दोनों का अल्मोस मिलते दो पॉटर होता है लेकिन जैसी अल्टावर्ड लाइट गिराते हैं डिफरेंस इन फ्लोर से जै अब बात को समझना तुम जैसे कि मैं तुमसे कह रहा हूँ एक कागज ले लो सपोस ठीक है ये कागज लिया इसको फाड़ा समझ लो फाड़ करके ऐसे कर लिया तुमने ये समझ लो क्या है क्रूड ड्रग है प्योर अब इसको तुम जलाओ गे तो इसकी एश राख निकल क आएगी क्योंकि प्योर है तो उसका राख कभी एक फिक्स अमाउंट आएगा अब मालो यही कागश था इसी में तुमने कुछ मेटल को तुकड़ी भी डाल दिये कुछ तुमने क्या कर दे लकड़ी को तुकड़ी भी डाल दिये कुछ तुमने कुछ और तुकड़ी मिले हुए है अब तुमने इसको जलाया कुछ तो जले हो कुछ नहीं चान लिया चानने कवा जो राख आएगी मतलब वो लकड़ी के ल अंदर मिलावट है बात समझ में आ रही है तो शिंपल है एश वैल्यू एश मतलब राक एश मतलब राक दर डिटर्मिनेशन ऑफ एश इस यूसफल पर डिटेक्टिंग लोग्रेट प्रोड़क्ट जो लोग्रेट के प्रोड़क्ट उनके लिए जरूरी होता है यह अग्जॉस्टेट ड्रग जिसके अंदर से हमने निचोड़ निकाल लिया है ठीक है न और वो उपर से देखने में एक सही लग रहा है लेकिन अंदर उसका chemical constant को निचोड़ लिया गया है ठीक है एंड एक्सेस ओफ सेंडी और अर्थी मेटर और या उसके अंदर रेतीली और अग्जॉस्टेट ड्रग मतला समझते हो ना जैसे कि दूद में से हम दो क्रीम निकाल लेते हैं तो वो और दूद क्या कहलाएगा एक्जॉस्टेट कहलाएगा को उसकंदर से क्रीम निकाल ली गई है बात के लिए है ठीक है डिफरेंट टाइप ऑफ एश वेल्यूस आर यू लिए हमने पूरा लिया मैटेर कुछ भी जो कुछ भी था उसको जला दिया कितना एश बच गया उसको वेट कर लिया इस इंक्लूट बोथ फीजियोलोजिकल एश इसके नदर दोनों चीज़े होंगी वाई क्योंकि प्लांट था उखाड़ा उसके मिट्टी इट्टी रहत एक्स्ट्रेनियस मैटर है ना बहारी मैटर मिट्टी है यहां फिर नैड हो गया एंड स्वाइल है एडरिंग टूदा प्लांट सर्फेस है मिट्टी इट्टी सॉल से चिपक जाता कितना साफ और चिपके रहते हैं तो टोटल एश वैल्यू हम यहां से कल्कुलेट करते हैं इसके अंदर मिट्टी और सॉल भी रहती है ठीक है अब यह दो टोटल एश वैल्यू एसिड इंसॉलिवल एश इट इस बाकी का बचा हुआ इंसॉलिवल पार था उससे इगनाइट कर दिया है ना हीट कर दिया इससे की सूख जाए इस मेजर्श दा अमाउंट ऑफ सिलिका प्रिजेंट इससे इस सैंड और स्लिशेश इर्थ अब क्या होगा रेसिडियू जो हमने है राक राक तो नीचे आ जाएगी इंसॉलिवल वाला पार्ट है ना और बाकी का पार्ट क्या हो जाएगा अलग हो जाएगा तो उसमें क्य डाटा इसमील बाकी का रेसिडियू अफ्टर ट्रीटमेंट विञ्ट कर लेते हैं और उसको मुह आगी हमसे कर लेंगे इस तरीके से यह वाटर शazoसीवल हमारे पास आजाती है तो दी less को इस है ए गया करते है और इस ट्रीकशन द्रक की एस के साथ पिर किया करते हैं का प् ये क्या होती है The extract obtained by exhausting crude drug अब हमने क्या क्या है यहाँ पर सब्सक्राइब 100 ग्राम अद्रक ले ली उसे निचोड दिया उसमें से कितना रस निकल के बहार आया बात समझ में आई तो वोई काम कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर क्या लेंगे अब अद्रक का तो बात समझ में आ रही है अब मालो अद्रक जैसे कोई और चीज मिला रखी है अद्रक जैसी अद्रक नहीं है या उसके अंदर हमने ऐसी अद्रक मिला रखी है जिसमें पहले ही उसका juice निकला हुआ है तो अब जब मिलावट वाली अद्रक को 100 गरा हमने के बिचकाएंगे तो उतना juice नहीं निकलेगा ड़ेट इस कॉल एक्स्ट्रेक्टिव वैल्यू जो एक्स्ट्रेक्ट मतलब उसके अंदर से निचोड निकल के आएगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं एक्स्टेक्ट बोलते हैं जो निचोड निकलेगा उसके अंदर से जो झूस निकलेगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं एक्स्ट्रेक्ट बोलते हैं कीलिए Всем extract obtained by exhausting crude drug with different solvents are approximate measure of their chemical constant है ना अलग-अलग solvent के इस्थमाल करते हैं मैं तो simple बताया कि दबा दिया कई पर हम simply करें पत्ते लेंगे पानी में या किसी ऐसे solvent हो डाल जेंगे जिसके वो solvent उसके अंदर से क्या निकाल लेगा सारे chemical खीच लेगा उसको फिर नोग चेक करेंगे मिलावटी वाले ड्रग के साथ ठीक है वेरियस solvent are used according to type of the constant to be analyzed अलग-अलग solvent इस्थमाल किये जाते हैं कि किस टाइप का constant हमको analyze करना है water-soluble extractive is used for crude drug containing water-soluble constant like glycoside tannin crystallize अगर ड्रग के अंदर यह सब चीजे हैं तो water कर लेंगे बात समझ मारी है अब अगर कुछ ऐसे हैं जैसे कि टैनिन glycoside resin है तो alcohol का इस्तमाल कर लेंगे जो alcohol में स्लीबल हो जाते हैं कुछ जो इथर में स्लीबल होते हैं तो उसका इथर का weight by weight, alcohol soluble is not less than 10% होगा और ether soluble not less than 25% ठीक है? इससे कम नी होगा, 10% से कम नी होगा ये 25% से कम नी होगा, glycerizer के अंदर water soluble जो होगे वो 20% से कम नी होगा, एस फाइड़ा जो ये है, asofitida के अंदर not less than 50% और capsicum के अंदर not less than 12% ठीक है ना? तो ये एक value दे रखे कि अगर इनसे कम निकला अगर इससे कम निकलता है water soluble extract इसका मतलब मिलावट है बात समझ मारी है ठीक है ठीक है नाव foreign organic matter foreign मतलब विदेशी main chemical constant के बाद main chemical drug या main crude drug के अलावा कोई भी चीज जो होती है वो सब क्या है foreign organic matter है जैसे कि the parts of the organ or organs other than those parts of drug कोई organ का part या part other than drug mentioned in the definition and description of the drug are known as foreign organic matter मतलब कि the part of the organ or organ other than the dose of drug drug के अलावा कोई भी और या organ का part है ठीक है वो सब क्या है foreign organic matter है ठीक है simple language में लिख सकते हो कोई भी पार्ट इसका simple लिख लेना अगर यह definition tough लग रही हो कि anything या any substance other than other than the drug ठीक है उसको हम लोग क्या कहेंगे organic matter clear है okay they may be insect कीडा हो सकता हो छोटोंटे कीडा मर के पड़ा हो उसके अंदर मॉल्ड्स हो सकते है अर्थी मेट्रियल हो सकता है मिट्टी इनिमल एक्सीट हो सकता है एनिमल की पॉट्टी वगर हो सकती है एट्सेटरा each and every vegetable drug has their own limit each and every vegetable drug has their own limit बात समझ में आ रही है ठीक है each and every vegetable drug has their limit हर किसे में क्या limit है कि इतने से ज़्यादा चीजे नहीं होनी चीज़ से ज़्यादा होंगी तो मतलब फिर तो क्या दिक्कती आ जाएगी जैसे कि few examples of such limits are garlic should not contain more than 2% सताफारी should not contain more than 1% हर किसी के अंदर कुछ limits है कि इतनी limits से ज़्यादा organic matter नहीं होना चाहिए कि लिए रहे बाते हैं next आगे आए biological evolution last evolution है आपने पास biological evolution आप समझते है ना यानिकी जीवित जिन्दा चीजों का evolution करना तो जिन्दा चीजों का evolution करना या जिन्दा चीजों की help से evolution करना तो हम क्या सकते हैं evolution with the help of living things living things की help से क्या कर रहे हम लोग कर रहे हैं जिन्दा चीजों की help से कोई मशीन नहीं कुछ नहीं कैसे पर दों सिंपल तरीका है एक और ड्रक को चुह में लगाओ एक मिलावटी ड्रक को चुह में लगाओ को करो तो असर कम आएगा और जो ज्यादा अगया गया ऐस्प्रेमेंट अगया एक्सपरिमेंट और टेस्टिंग से लिए हैं इसको इसको हम मैं बहूँ से भी बोल देते हैं Now, it is the measure of the capability of sample. ये sample की capability को measure करता है under test to produce biological effect. कि वो कितना biological effect याने कि कितना असर दे रहा है. है ना कोई दवा खाते हैं तो कितना असर आ रहा है biological effect. In comparison to the standard preparation. Sample की testing करवाते हैं standard preparation से. यानि का मैंने जो बात बताए हैं अभी मैंने. एक sample की injection लगा देंगे. एक मिलावट वाले का injection लगा देंगे और testing करेंगे कि हाँ देखेंगे कि यास कितनी मिलावट है इसके अंदर. biological effect is represented in international unit. अब ये क्या चीज़ है? IU. है ना कई बर दवाईया मैं देखोगे खासका जो multi-vitamin रहता है. उसके अंदर IU लिखा रहता है. international unit. ये क्या चीज़ होती है? तो देखो, biological effect को हम लोग किसमें measure कर रहे हैं? या किसमें represent कर रहे हैं? international unit. ये क्या होता है? an international unit is the amount of substance that has a certain biological effect. मतलब कि एक कोई substance है, उसका इतना असर आना ही चाहिए अगर वो standard है, pure है. वो effect को बोला गया है international unit. उतना amount से उतना effect आता है, तो उतने amount को one international unit बोल दिया जाता है. उसका amount को दुगना करोगे, तो effect भी दुगना हो जाएगा, तो two IU कर देंगे उसको. ठीक है ना? क्या कह रहा है? For each substance, there is an international agreement on the biological effect that is expected for one international unit. यानि कि हर एक substance के लिए एक international agreement है, कि उसका इतना असर आएगा ही आएगा, और उसको हम लोग one international unit कहते हैं, उतने amount को. बात समझ में आई? अब कहरा है, following is our method, क्या कहते तरीके हैं, biological evolution के toxicity studies are performed in suitable animal models. Toxicity को अगर हमको check करना कि इसका नो toxic material कितना है, तो कुछ animal के model बने हुए है, ठीक है, जिसमें हम check करते हैं, lethal dose को और effective dose को, कि कितनी dose lethal है, कितनी dose effective है, mice are used to test the effects of various vaccine. चुहों का इस्तवाल होता है, mice है ना, oxytocic activity of vasopressin, vasopressin को अगर हमें oxytocic activity check करनी है, तो कहां होगी, गीनिया पिक क्यों पर करते हैं, और oxytocic injection is acid on young domestic chickens, या फिर, जो domestic chicken होते हैं, पालतु मुर्गे जो होते हैं, यह broilers नहीं, चिकन जो बनता है, जो खाने के लिए उनका नहीं, जो देसी मुर्गे होते हैं, ठीक है ना, by injecting into an exposed, crural और branchial vein, जो उसकी veins होती हैं, नसे होती हैं, उनमें इसको inject करते हैं, and noticing the changes in blood pressure, blood pressure में जो change आता है, उसको notice करके हम लोग oxytocic की क्या करते हैं, activity को check करते हैं, oxytocic activity of vasopressin, pigeons, कबूतर, are used to as a digitalis glycosides, ठीक हैं, digitalis glycosides को check करने के हम कबूतरों का इस्तवार करते हैं, by transfusing the drug through the alarvine, जो alarvine होती है कबूतरों की, उसमें inject कर देंगे to the bloodstream and observing the lethal effect, और उसके lethal effect को हम लोग check करते हैं, फिर, lethal मतलब घातक, depressor activity and mediatric activity, depressor मतलब कम करना और mediatric जो आँखों के उपर अफर करते हैं, effect of certain drugs are tested in cats and cats eye, बिल्ली में आप बिल्ली के आँखों में डाल करके चेक करते हैं, anti-helminthic drugs are evaluated on warm skin, कीडों के उपर anti-helminthic drug को डाल करके चेक करते हैं, डाल करके मतलब body में डाल करके, the drugs that have an effect in IR acid on rabbit's eye, जबाईयां जिनका अफर आँखों पर होना है, उसको हम खरगोस की आँखों में डाल करके, उसको चेकिंग करते हैं, evaluate करते हैं, हैना कि कितना effect आने वाला है उसका, dogs are used to assay the drug that exhibit cardiac and gastrointestinal activity, जो drugs की cardiac और GIT activity होती है, उसको चेक करने के लिए हम लोग डॉक का इस्तिमाल करते हैं, कुत्तों का इस्तिमाल करते हैं, effect of ergot are carried out on cox, calm और rabbit's intestine on its uterus, ergot के effect के लिए हम लोग cox, calm और rabbit की intestine के इस्तिमाल करते हैं, microbiological assays are carried out to determine the effect of drug in various microorganisms and this is employed in the identification of antimicrobial drug, ठीक है ना तो microbial assay को करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, microorganism के इस्तिमाल करेंगे जिससे कि हमको antimicrobial activity drug की पता जलती है, तो यह तमाम तरीके हैं, drug को क्या करने के लिए, evaluate करने के लिए, जाचने के लिए कि drug pure है या नहीं है, मिलावट है कि नहीं है, यह सब चीज़े पता जलती हैं हमको, यह सारे तमाम तरीके से, बास समझ भारी है, तो अब हम लोग क्या देखने वाले हैं, evaluate करते हैं किसको, mind nurture app को, कि वो आपको क्या क्या देने वाला है, किस तरीके से आपको benefit करने वाला है, आपके d pharma की journey में और exit exam की journey में किस तरह से आपको लिए वो best साबित होने वाला है, आपकोन हमारा mind nurture app, आईए देखते हैं उसके कुछ खुबियां, तो आओ जानते हैं अपने mind nurture app के बारे में, तो येस हमारे channel का जो नाम है mind nurture उसी के नाम से अब app आ चुका है, जो की google के play store पे मौजूद है, ठीक है, lecture के link में भी उसका description दे रखा है, और चाहो तो direct कहां, play store पे जा करके उसको download कर सकते हो, ठीक है, अब देखो, यूटूब पर lectures and notes, यूटूब पर भी available है, free of cost, है ना, जब मैं पहले से भी पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चे से promise किया था कि lecture और notes जैसे डाल रहा हूँ, मैं यूटूब पर ठीक वैसे डालता रहूँगा, कोई change नहीं आएगा, जितने lecture मेरे app में होंगे, जितने notes मेरे app में होंगे, उतने lecture और notes आपको यूटूब पर मिलेगा, बट क्या चीज आपको यूटूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है, one marks question की practice, जो one marks important question होंगे, ठीक है ना, one marks question में basically तुम्हार पास क्या आते है, mcq और fill in the blanks, ठीक है न, यह तुम्हारे अब नय जो pattern है, उसमें नया exam pattern है, ठीक है न, उसमें mcq और fill in the blanks आ रहे हैं, दोनों मिला करके 10 नमर के यह आते हैं, ठीक है, plus two marks question, याने कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ important question दूँगा, मैं two marks, three marks, five marks की, आगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे, तो pass तो guarantee हो जाएंगे, ठीक है, और जब detailed knowledge चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा lecture पढ़ेंगे भी, और समझेंगे भी, आप लोग, मैं तो पढ़ाई रहा हूँ, ठीक है, और जिस बच्चे केवल pass होना है, वो केवल मेरा क्या करेगा, इन questions की practice कर लेगा, live class होगी, अब माल लो, मैं ये यूटूबर lecture को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तवार doubt फस गया है, ठीक है, तो वो कैसे cover होगा, तो उसके लिए क्या होगा, live class होगी, doubts के लिए मैं आया करूँ हो, live class, जो कि अभी start अलड़ी हो चुकी है, बच्चे doubts पूछ रही है, और class चल रही है, सबसे बच्चों बड़ी चीज़ जो होने वाली है, MCQ test की practice, ये तो चलो एक बार को ठीक है, MCQ questions, MCQ questions की इतनी सारी practice होने वाली है, हर lecture से 15-20 questions भी पूरे chapter से मिला करके, 130 questions हो जाए करेंगे, जो की तुमारे deform और सबसे important exit exam की उपर बेश्ट होने वाले है, MCQ questions, अब जखो, समस्थे क्या है, ये MCQ questions का test हम लोग कहा नहीं ले सकते, YouTube पर नहीं ले सकते, अब YouTube पर क्या होगा, मैं बताता हूँ, ऐसे मैं चल रहा हूँ, question लिखा होगा, चार option लिखे होगा, मैं बोलूगा, बच्चों ये question है, ये 4 option इसका answer ही है, मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना, मजा कैसे आएगा, question सामने होगा, तुम पढ़ोगा, तुम answer क्लिक करोगे, पढ़ करके, सोच करके, वो मजा आएगा, उसके practice होती है असली, ठीक है ना, तो ये सबसे बड़ा part, आपको मिलने वाला है, फिलिंदा विल्यांक से बारे में, बात करी चुका हूँ, routine test for de-farm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 मेंसे सबको कितने चाहिए, 40 number में pass हो जाओगे, ठीक है ना, तो routine test, routine test का क्या मतलब है, माल लो chapter 1 किसी subject का खतम हुआ, उसका test हो जाएगा, फिर chapter 2 खतम हुआ, उसका test हो जाएगा, फिर combined test होगा एक, किसका, chapter number 1, plus chapter number 2 का, फिर chapter 3 माल लो खतम हो गया, फिर उसके पाद एक combined test होगा, 1 plus 2 plus 3, इस तरह से चलता रहागा, चलता रहागा, एक टाइम वो आएगा, 1 plus 2 plus 3, माल लो 13 chapter है, तो combined test हो रहे है, यह जो test अगर बच्चा कोई, मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो more than 95% उसका कहीं नहीं गया, और अगर बे मन से भी दे रहा है, 20-30% तयारी करके भी, तो 40% यानि कि 40 number लाना, फिर उसके लिए final exam में बहुत आसान हो जाएगा, और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा है, इस exam को target करके होगी, ठीक है ना, जो subject तुमारे exit exam में आएंगे, उसको target करके पढ़ाई होगी, यानि कि जब theory पढ़ोगे, या लिए question अच्छे से कर ले जाओगे, तो MCQ तो बहुत अराम से कर ले जाओगे, और MCQ जब बहुत अराम से कर ले जाओगे, तो exit exam बहुत अराम से clear कर ले जाओगे, बात समझ मारी है, और fees बिल्कुल minimal है, ग्यारा सो रुपए, पूरे साल के लिए सभी subjects की, first year पूरा साल, सभी subject ग्यारा सो रुपए, second year पूरा साल, सभी subject फिर से ग्यारा सो रुपए, यानि कि एक साल की fees आपकी ग्यारा सो रुपए पढ़ रही है, इस fees को अगर आप अपनी college fees से compare करोगे, तो ना कि बराबर है, महिने का तुम्हारा 92 रुपए संथिंग पढ़ता है जाकर के, इस से सस्ता, cheap और best चीज आपको नहीं मिलने वाली है, उसके बाद भी अगर कोई query है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, notes का link जो description में दिया रहता है lecture के, YouTube के सभी lecture, मेरा कोई lecture ऐसा YouTube पे नहीं है, जिसमें मैंने notes नहीं दिया है, जिन बच्चों को नहीं पता, description से निकालना नहीं आता है, मुझे call कर ले, या किसी अपने दोस्तों से पूछ ले, ठीक है, उसके बाद भी कोई दिक्कत है, तो बे जिजग, बिना हिचके चाहे, मुझे call करें, doubt clear करें, इस चीज को लेकर रहे है, सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूँगा, clear है, बात समझ में आ गई, और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा, yes, revision, बिना revision कि आप ये सारी चीज़ें नहीं कर पाऊगा, यानि कि पढ़ना पड़ेगा, है ना, तो revision, जरूर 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 करना में है, जरूर से कहता हूं, revision ही है, selection, revision करोगे, तो life में हर एक चीज में अचीज पालोगे, हर एक चीज आपको अचीज हो जाएगी, ठीक है ना, तो क्या करते रहो, revise करते रहो और पढ़ते रहो, all the best,